Children, welcome back you all. आज हम वस्त्राणाम नामानी, वस्त्रों के नाम संस्कृत और हिंदी दोनों में पढ़ने जा रहे हैं। यानी कि यूँ कहे तो अस्माकम वेशः, हमारी ड्रेसेस। आइए देखते हैं कहाँ पर कौन सी ड्रेसेस चलती हैं। तो शुरू करते हैं वस्त्रों के नाम संस्कृत व हिंदी में। सबसे पहले आया झगाम। झगाम मीन्स कुर्ता, यानी कि शर्ट, कोई भी हो सकती है, ये जेंट्स भी पहन सकते हैं और लेडीज़ भी। नेक्स्ट वन is कटी वस्त्रम। कटी वस्त्रम मीन्स धोती। कटी वस्त्रम को हम यूँ भी कह सकते हैं कि जो हमारे कमर के निचले भाग को कवर कर दे, ढक ले। नेक्स्ट वन is नक्तकम। नक्तकम मीन्स नाइट ड्रेस। सभी लोग पहनते हैं रात में नाइट ड्रेस, ताकि हम सब खुला खुला रिलैक्स हो जाएं। नेक्स्ट वन इज अप्रपदिनम, पैंट। नेक्स्ट वन इज प्रच्छद है, चादर। ये कोई भी चादर हो सकती है, ऊपर ओढ़ने की चादर हो सकती है, बेड पे बिछाने की चादर हो सकती है, तो कोई भी हो सकती है। इसको हम शीट बोल सकते हैं अगर ऊपर करने के लिए करनी है, या फिर बेड पे बिछानी है तो बेड शीट। लेकिन संस्कृत में क्या बोलेंगे? प्रच्छदः चादर। नेक्स्ट वन इज कंचुकः, कुर्ता। ये भी लेडीज़ या जेंट्स कोई भी पहन सकता है, इसको हम शर्ट भी बोल सकते हैं। कंचुकः शर्ट यानी कि कुर्ता। नेक्स्ट वन इज शिरस्त्राणाम। शिरस्त्राणाम टोपी। अगर शिरस्त्राणाम की कई तरह की टोपी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि मोमडन की हो सकती है, पंजाब की हो सकती है, Manipur की हो सकती है, तो कोई भी हो सकती है, Gujarat Rajya की भी हो सकती है। तो जो सिर पे पहनी जाएगी उसको हम शिरस्त्राणाम बोलेंगे। नेक्स्ट वन वृहतिका। वृहतिका होता है ओवर कोट, यानी कि जो लॉन्ग कोट पहने जाते हैं उसको हम संस्कृत में वृहतिका और हिंदी में ओवर कोट बोलेंगे। प्रावरह कोट, जो जेंट्स लोग पहनते हैं या आजकल लेडीज़ भी पहनती है शॉर्ट कोट, उसको हम बोलेंगे प्रावरह कोट। अंग प्रोक्षणम, अंगोछा। आपने देखा होगा कि Haryana में लोग बहुत ज़्यादा कंधे पर अपने अंगोछा रखते हैं, या फिर Manipur में कंधे पर कपड़ा और कमर से लपेटते हुए जो कपड़ा रखते हैं उसको भी हम अंगोछा बोल सकते हैं। तो इसको क्या बोलेंगे? अंग प्रोक्षणम। नेक्स्ट वन इज जगन वस्त्रम, जांघिया। प्रावारकम। प्रावारकम मीन्स होता है शेरवानी। ये शेरवानी ज़्यादातर कहाँ पहनी जाती है? marusthal Rajya में पहनी जाती है। और वैसे शेरवानी लोग फंक्शंस वगैरह में भी पहन लेते हैं। नेक्स्ट वन गत्र मार्जनी। गत्र मार्जनी मीन्स तौलिया, यानी कि टॉवल जिसे आप कहते हैं, जिससे हम नहा धो नहाते हैं तो हम अपना शरीर पोंछते हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे? गत्र मार्जनी, तौलिया।
वसनम, कपड़ा, किसी भी तरह का कपड़े को हम क्या बोलेंगे? वसनम। शाटिका, साड़ी। ये जो साड़ी और ब्लाउज जो पहना जाता है ये उत्तर राज्य में, बिहार राज्यों में, गुजार Gujarat के राज्य में पहनी जाती है साड़ी और ब्लाउज। नेक्स्ट वन आया अधोवस्त्रम। अधोवस्त्रम जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कटी वस्त्रम, तो इसको अधोवस्त्रम या द्योत वस्त्रम भी कह सकते हैं। अधोवस्त्रम मीन्स धोती। ये धोती कहाँ कहाँ पहनी जाती है? Manipur में पहनी जाती है, Gujarat राज्य में भी पहनी जाती है और पंजाब राज्य में बहुत ज़्यादा पहनी जाती है। उत्तर राज्य में भी धोती पहनी जाती है। नेक्स्ट वन is पादायमम। पादायमम is पजामा या सलवार। तो जो कुर्ते के साथ सलवार पहनी जाती है वो कहाँ कहाँ पहनी जाती है? Manipur में और पंजाब में। एक और शब्द आया हमारे पास द्विपादुकाम। द्विपादुकाम का मीन्स भी होता है सलवार या पजामा। ये भी पजामा कहें तो जेंट्स लोग और सलवार कहें तो लेडीज लोग। नेक्स्ट वन is कंचुलिका। कंचुलिका मीन्स ब्लाउज। पादत्राणम, मोजे या जुराब। सभी बच्चे पहनते हैं सॉक्स वगैरह शूज़ के साथ, तो इसको हम क्या बोलेंगे? पादत्राणम। नेक्स्ट वन is कर वस्त्रम, रुमाल। जो छोटा सा टुकड़ा हम हाथ में लेकर चलते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे? कर वस्त्रम। कर का मतलब हाथ होता है और वस्त्रम इज कपड़ा, तो यानी कि हाथ में रखने वाला रुमाल, कर वस्त्रम। नेक्स्ट वन is उत्तरीय वस्त्रम। उत्तरीय वस्त्रम को क्या कहेंगे? दुपट्टा। इसको हम चुन्नी भी कह सकते हैं और दुपट्टा भी कह सकते हैं। नेक्स्ट वन is उष्णीषम। उष्णीषम मीन्स होता है पगड़ी। पगड़ी कहें तो हम एक और वर्ड इसके लिए यूज कर सकते हैं जो कि हमारा आगे आया था शिरस्त्राणाम। तो यानी कि लंब शिरस्त्राणाम आ जाए तो भी पगड़ी होता है और उष्णीषम आ जाए तो भी पगड़ी। नेक्स्ट वन is उपधानम, तकिया, जिसको हम इंग्लिश में पिल्लो बोलेंगे। नेक्स्ट वन is तूलिका, रजाई, यानी कि क्विल्ट, जो कि हम सर्दियों में ओढ़ने के प्रयोग में लाते हैं। नेक्स्ट वन is कंबल है, कंबल। जब ठंडी मीठी ठंड होती है तब हम ब्लैंकेट का प्रयोग करते हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे? हिंदी में बोलेंगे कंबल और संस्कृत में कंबल है।
तिरस्करिणी और अवगुंठनम, दोनों को ही हम क्या बोलेंगे? पर्दा। ये भी सभी के घर में यूज़ किया जाता है, कर्टेन। तो इसको संस्कृत में क्या बोलेंगे? फिर से दोहराइए, तिरस्करिणी या, या अवगुंठनम। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं आप मुझसे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली और अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। Thank you children.